Hello friends, welcome to my kitchen. All is here by Priya. आज हम बनाएंगे बिल्कुल रुई की तरह सॉफ्ट और इंस्टेंट बनने वाली Idli, वो भी Rawa idli, और इतनी जालीदार कि आप यकीन नहीं करेंगे कि ये चावल और दाल की नहीं बनी है। तो चलिए देखते हैं recipe. यहाँ पर मैंने दो कप सूजी ली है, जो कि मैंने चार ली है। ये बारीक सूजी नहीं है, ये नॉर्मल सूजी जो होती है मोटी वाली और बारीक के बीच में वो वाली सूजी है। मैंने यहाँ पर हाफ कप दही लिया हुआ है और इसे हमने मिक्स कर लिया है। अब उसी कप से यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएंगे। इस तरह से पानी हमें एक साथ नहीं ऐड करना है, क्योंकि पानी अगर हम एक साथ ऐड कर देंगे तो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो ये देखिए बैटर हमें एक ही डायरेक्शन में इस तरह से मिक्स करना है। ये देखिए थोड़ा थिक हो गया है, इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। यहाँ पर टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने सॉल्ट ऐड कर देना है। सॉल्ट बहुत ही आपको समझ कर ऐड करना है, क्योंकि सांभर और चटनी भी इसके साथ सर्व की जाती है, तो सॉल्ट आप थोड़ा कम ही ऐड करिएगा। अब यहाँ पर मैंने इसे मिक्स कर लिया है। चलिए इसे ढककर मैंने Idli स्टैंड लिया है इस तरह का, और इसमें मैंने एक ग्लास पानी डाला है और इस तरह से ढक लिया है।
तो यहाँ पर रख देते हैं बीस मिनट के लिए।
Idli माउल्ड लिया है, इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल से ब्रश की मदद से इसे ग्रीस कर ले रही हूँ। तो चलिए इसी तरह से हम दूसरे माउल्ड को भी ग्रीस कर लेते हैं। इसी तरह से सारे माउल्ड हमें ग्रीस कर लेने हैं ताकि Idli चिपके ना और बहुत ही आसानी से इस ट्रे से निकल जाए। तो यहाँ पर हमारा Idli स्टैंड देखिए बिल्कुल ग्रीस होकर तैयार हो गया है। तो चलिए हम अब बैटर चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए 20 मिनट बाद बैटर जो है वो पानी सोख चुका है सूजी ने। तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर और पानी ऐड करना है और इसे हल्का लिक्विड डो तैयार करना है। यानी कि अगर मैं कहूँ तो आपको यहाँ पर एक कप पानी लगेगा। इस तरह का देखिए हमने बैटर तैयार किया है। अब यहाँ पर हमें Instant Idli बनानी है। तो मैंने यहाँ पर एक इनो लिया है और इसे तुरंत हमें इसको फाड़ कर तुरंत ही मिक्स करना है एक ही डायरेक्शन में। देखिए कितना ज़्यादा ये फूलने लगा है बैटर, और बिल्कुल हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है। फटाफट से हमें इसे ट्रे में इसे ऐड कर लेना है इस तरह से, ताकि Idli फटाफट बने और इसमें जो एयर बबल्स जो बने हैं वो निकले ना। तो इस तरह से चलिए हम इसे फिल कर लेते हैं।
तो एक हमारा ये फिल हो चुका है। चलिए इसे हम इसी तरह से हम सारे Idli स्टैंड में अच्छे से बैटर को फिल कर लेते हैं। चलिए यहाँ देखिए पानी बहुत अच्छे से खौल गया है। तो इस तरह से हम Idli का स्टैंड रख देते हैं और सारा जो हमने बैटर फिल कर लिया है माउल्ड में तो उसे भी हम इसी तरह से रख देते हैं। तो देखिए इस तरह से मैंने एक बार में 12 Idli टोटल बनाई है और इसे हम ढक देते हैं और मीडियम आंच पर, यानी कि लो टू मीडियम आंच पर हमें रखना है, बिल्कुल मीडियम आंच पर नहीं, हमें पाँच मिनट के लिए पकाना है। तो वाव, यहाँ देखिए पाँच मिनट कंप्लीट होने के बाद मैं टच करके देखिए देख रही हूँ कितनी सॉफ्ट हमारी Idli जस्ट डबल हो गई है। तो इसे चेक करने के लिए यहाँ पर मैं एक पिन ले लेती हूँ और इससे देखिए ये बिल्कुल क्लीन निकली है, इसका मतलब हमारी Idli बन गई है। तो चलिए इसे हम आहिस्ता से स्टैंड से बाहर निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने के लिए थोड़ी देर छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी Idli जो है ये ठंडी हो गई है। तो इस तरह से हम स्क्रैच करके फिंगर के थ्रू इस तरह से भी निकाल सकते हैं, या फिर आप चाहें तो देखिए जाली कितनी बढ़िया बनी है ना। देखिए वाओ, कोई कहेगा कि आपने इसको सूजी की बनाई है। सेकंड तरीका है इस तरह से आप नाइफ से स्क्रैच करके निकाल सकते हैं। तो दोनों ही तरीके में से आपको जो तरीका बेस्ट लगे इस तरीके से आप निकाल लीजिए। और ये देखिए मैंने इसे सर्विंग प्लेट में सर्व कर लिया है। अब आप चाहें तो इसे चटनी के साथ या फिर सांभर के साथ खा सकते हैं, या अगर आपको पसंद हो तो आप इसे राई से फ्राई भी कर कर खा सकते हैं। ये टी टाइम के लिए भी बेस्ट है। तो देखिए है ना Idli बनाना बहुत ही आसान और बिल्कुल रुई से सॉफ्ट jalidar Idli. तो हुआ ना आसान घर पर अब Idli बनाना। तो आपका जब मन चाहे इस Lockdown में Idli बनाइए और घर में सभी को सर्व करिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये इजी Idli recipe पसंद आई हो तो मेरे चैनल को जरूर से जरूर Subscribe करिए। Subscribe के बगल में बेल का ऑप्शन है, उसे प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरी कोई भी नई आने वाली इजी से इजी recipe आप तक सबसे पहले पहुंचे। नेक्स्ट recipe के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और घर पर अपने सुरक्षित बने रहिए।